Hello my dear students, Adhyayan the effort के यूट्यूब चैनल में आप सभी बच्चों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं रवि बर्मन। आज का जो डिस्कशन है आज की वीडियो का, उसमें आज हम डिस्कस करेंगे D2D 2022, जिसकी एग्जामिनेशन आज जो 26 जून को हुई है, उसमें आंसर की क्या है और कितने सवाल गलत पूछे हैं, उसका डिस्कशन आज हम करने जा रहे हैं। और जो अभी स्टार्ट करते हैं आंसर की से बिफोर एक जो ज़रूरी सूचना है हमारे यहाँ SSC-JE की जो स्कॉलरशिप टेस्ट का, चूँकि हम लोग वेट कर रहे थे D2D examination और your semester examination के लिए, तो SSC जी जो भी फाइनल ईयर हैं स्टूडेंट्स, जो फाइनल ईयर इस बार जो एग्जामिनेशन दिए, इसमें एक और एंट्री हो रहा है कि जो इस बार फाइनल में पहुंच रहे, यानी जो अभी फोर्थ semesters के एग्जाम दे के फाइनल semesters में पहुंच जाएंगे, और जो पास आउट स्टूडेंट्स हैं, ये तीनों ही एलिजिबल है SSC-JE के लिए फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट देने के लिए। Free scholarship test, scholarship test के लिए आप लोग एलिजिबल हैं। और इसकी जो एग्जामिनेशन होंगी वो 5 जुलाई की हो, 5 जुलाई को होनी है। तो 5 जुलाई तक हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब एग्जामिनेशन के जो टेंशन्स हैं उससे फ्री हो जाएंगे। और जो बैचेज बनने हैं वो तकरीबन तकरीबन 10 या 12 जुलाई से बनने हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है कि 7 मंथ से 8 महीने का जो कोर्स है वो जो भी क्वालिफाइड होंगे, टॉप 40 स्टूडेंट सिविल में, टॉप 40 स्टूडेंट्स मैकेनिकल में, top 40 students electrical and triple E मिला के, ठीक है। यानी कि civil, mechanical, electrical and triple E, ये चारों ही ब्रांच एलिजिबल है इसमें। तो electrical and electrical triple E commonly जो है हमारे यहाँ जाएंगे इलेक्ट्रिकल सिलेबस में। तो इसमें जो टॉप 40 स्टूडेंट्स होंगे, इसमें टॉप 40 स्टूडेंट्स होंगे और इसमें जो टॉप 40 स्टूडेंट्स होंगे, इसको अध्ययन संस्था टोटल 100% स्कॉलरशिप देगी। इससे कोई भी चार्जेस ट्यूशन फी का नहीं लिया जाएगा, ठीक है। पूरे 7 से 8 महीने की कोर्स है। इसके लिए क्या करना था, मैंने प्रीवियस वीडियो में डिस्कशन किया है कि अभी भी जो नहीं किए हैं 5 जुलाई को यदि टेस्ट होना है तो जितना जल्दी हो name, branch, semester, college name, contact number, session and for SSC-JE करके आप व्हाट्सअप करें नाइन थ्री ज़ीरो फोर छब्बीस अट्ठाईस संतानवे पे या फिर six two zero seven two five four seven double one, इस दोनों नंबर में किसी पे भी आप अपने डिटेल्स को व्हाट्सअप कीजिए, संस्था द्वारा कंसीडर कर लिया जाएगा, आपका फ्री रजिस्ट्रेशन संस्था कर लेगी, आपको एग्जामिनेशन के लिए आप एलिजिबल होंगे। जो टोटली फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट है, इसके लिए कोई चार्ज नहीं देनी है। यदि आप क्वालिफाई होते हैं, टॉप फोर्टी स्टूडेंट्स में आते हैं, तो आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप दिया जाएगा। और इसके बाद भी जो स्कॉलरशिप का स्कीम है वो एज पर आपको पोस्टर दिया हुआ है, इसके लिए प्रीवियसली बैनर बना हुआ है, तो आप लोग उसके थ्रू जाए। कोई समस्या है आप इस नंबर पे कांटेक्ट करें। चलिए, तो आज अब आते हैं कि आज का जो एग्जामिनेशन हुआ था D2D का, जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के, उम्मीद करते हैं सभी बच्चों का एग्जामिनेशन बेहतर गया होगा। हाँ, क्वेश्चन का जो लेवल था वो ना तो बहुत आसान था और ना ही बहुत टफ था, ठीक है। तो जो अभी हम डिस्कस करेंगे वो सबसे पहले मैथ्स के क्वेश्चन को डिस्कशन करेंगे कि मैथ्स में जो आंसर की है मैथ्स का, ठीक है, मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री तीन सब्जेक्ट का हुआ था। मैथ्स में सी, सेट सी का जो है, अभी हमारे पास एक ही सेट अवेलेबल हो पाया है मैथ्स में, सेट सी। तो इसी के अकॉर्डिंगली बाकी लोग भी आप अपना अपना सेट से कनेक्ट कर लेंगे, मिला लेंगे कि कौन सा सही ऑप्शन है और कौन सा गलत ऑप्शन है, ठीक है। हाँ, ऑप्शन जो बना है इसमें चांसेस नहीं है अब एरर होने का, लेकिन फिर भी यदि एक दो चांस इधर उधर हो जाए तो उसको आप देख लीजिएगा। देखिए जो क्वेश्चन नंबर वन था उसका ऑप्शन सी होगा, ठीक है। अब सेट सी का जो क्वेश्चन सेट सी है D2D के, जो आज एग्जामिनेशन हुई है 2022 में, तो इसका जो आंसर की है उसके बारे में हम बता रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर वन है उसका ऑप्शन सी होगा, क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन बी है, क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन डी है, क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन ए है, क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन ए है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन बी है। अब आते हैं question number seven. Question number जो सेवन है वो आपका रॉन्ग ऑप्शन है, ठीक है। आप इसका जो डिटेल्ड वीडियो होगा कि क्वेश्चन नंबर सेवन क्या था और इसका ये रॉन्ग ऑप्शन इसमें कैसे दिया गया है, तो उसको हम कल एक नेक्स्ट वीडियो आपको मिल जाएँगे। नेक्स्ट वीडियो में आप देखिए, देख लेंगे कि ऑप्शंस इसके गलत कैसे थे, इसका सही ऑप्शन क्या होगा और सही आंसर क्या होगा। तो इसके लिए यदि आप क्लेम करते हैं तो आपको मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट बी है, क्वेश्चन नंबर नाइन का डी है, क्वेश्चन नंबर टेन का डी है, क्वेश्चन नंबर इलेवन का ए है ऑप्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन डी है, क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन डी है, चौदह का भी सी है, पंद्रह का ए है, सोलह का बी है, सत्रह का सी है। हाँ, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह फिर रॉन्ग ऑप्शन है, इस, इसमें करेक्ट ऑप्शन आपको नहीं दिया गया क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में भी। तो क्वेश्चन क्या था, इसका सॉल्यूशन क्या होगा, ये कल हम डिस्कस कर देंगे। और नेक्स्ट वीडियो में यदि आप इसके डिस्कशन में जाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने से आपको नोटिफिकेशन अर्ली मिल जाएगा। 19 का डी होगा ऑप्शन, 20 का डी होगा, 21 का ए होगा, 22 का ए होगा, 23 का सी होगा। ठीक है, तो ये ऑप्शन था 23 तक का। 24, 25, 26 के ऑप्शंस को हम लोग देखते हैं वन बाय वन। तो हाँ, ट्वेंटी थर्ड तक 24 का ऑप्शन जो है वो बी है, 25 का ऑप्शन जो है वो डी है, 26 का जो ऑप्शन है वो भी डी है, 27 का ऑप्शन है वो सी है, 28 का ऑप्शन जो है वो डी है, 29 का ऑप्शन जो है वो सी है, 30 का ऑप्शन जो है वो ए है, 31 का ऑप्शन जो है वो बी है, 32 का ऑप्शन जो है वो बी है, 33 का ऑप्शन जो है वो सी है, 34 का ऑप्शन जो है वो सी है, 35 का ऑप्शन जो है वो ए है एंड 36 का ऑप्शन डी है, 37 का ऑप्शन जो है वो डी है, 38 का जो ऑप्शन है वो बी है। 39 में आते हैं। 39 का जो ऑप्शन है, 39 का ऑप्शन वो 39, 39 मिसिंग हो गया है। 40 में आते हैं। 40 का जो क्वेश्चन है वो रिपीटेड है, क्वेश्चन नंबर 3 का जो ऑप्शन है डी वही होगा और ये रिपीटेड है। 41 का जो क्वेश्चन है ऑप्शन है डी है, 42 का ऑप्शन सी है, 43 का ऑप्शन ए है, 44 का ऑप्शन बी है, 45 का ऑप्शन सी है, 46 का ऑप्शन डी है, 47 का ऑप्शन बी है, 48 का ऑप्शन बी है, 49 का ऑप्शन डी है एंड 50 का ऑप्शन बी है। ये ऑप्शंस हैं जो सेट सी जो थे आप लोग के, set A, set B, set C. Question almost same, question सब सेम ही होता है, बस नंबरिंग अलग-अलग होता है। तो आप सेट सी से इसको मिला सकते हैं। कल जब डिटेल्स वक्त रहेगा तो हम ईच सेट का आपको आंसर की प्रोवाइड कर देंगे। तो इस आंसर की से आप आकलन कर सकते हैं कि अभी जो आपकी नंबर्स हैं वो कितने आ रहे हैं। ठीक है, इसमें जो दो क्वेश्चन से रॉन्ग क्वेश्चन थे, तो क्वेश्चन नंबर 7 एंड क्वेश्चन नंबर 18, इसको हम अपने नेक्स्ट वीडियो में इसका सॉल्यूशन आपको भेज देंगे, आप उसको देख लीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और अब जो है नेक्स्ट वीडियो में हम लोग रॉन्ग ऑप्शन के साथ जाएँगे और डिटेल्ड वीडियो, यदि इसके एक्सप्लेनेशन का यदि आप डिटेल्ड वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स पे लिखें। नेक्स्ट जो हम वीडियो इस पे जो भी इसका सॉल्यूशन है, 50 क्वेश्चन थे चाहे 150 क्वेश्चन है, उसके डिटेल सॉल्यूशन पे चले जाएँगे। और इसका जो केमिस्ट्री पार्ट है और फिजिक्स पार्ट है, इसकी जो वीडियोज जो है वो नेक्स्ट जो लेक्चर होंगे उसमें अपलोड हो जाएंगे। चलिए बच्चों, धन्यवाद फॉर वॉचिंग।